किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों मैं Amit Mahala, तहसील लोहारू, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, हरियाणा से आज दिनांक 6 अप्रैल 2023 और कल हमने एक छोटा सा लाइव प्रोग्राम आप लोगों के बीच में शेयर किया था कि हम आप लोगों के बीच में एक ऐसा वीडियो लेके आए हैं शायद आपने आज तक देखा नहीं होगा। आगे की तो कुछ कहा नहीं जा सकता, हमारे से भी ज़्यादा बेटर वीडियो कोई साथी बना के आप लोगों के बीच में शेयर कर दे। लेकिन आज इस वीडियो की थोड़ी सी भूमिका मैं आपको बता देता हूं पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले। ये वीडियो एक तो निवेदन सबसे पहले किसान साथियों से मेरा ये है कि इस वीडियो को पूरा सुने। एक वीडियो को मैं बिल्कुल आराम से बनाऊंगा, बिल्कुल धीरे बनाऊंगा और एक एक चीज मैं उसमें बताने का प्रयास करूंगा। और मैं ये नहीं चाहता कि कोई चीज मेरे से छूटे और उससे किसान को कोई नुकसान हो। हम इस वीडियो में वो चीज़ आप लोगों के बीच में लाने का काम करेंगे जिससे आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है। आज तक आपने तरह-तरह के पेस्टिसाइड, तरह-तरह के जैविक कीटनाशक बनाए होंगे, यूज किए होंगे, लेकिन उनके परिणाम आपको मिले भी हैं और ना भी मिले हैं। कई रोग ऐसे आप लोगों के बीच में हुए होंगे जिन रोगों के आपको छिड़काव करने के बाद भी उनका रिजल्ट आप लोगों को नहीं मिल पाया। लेकिन ये वीडियो जो आप लोगों के बीच में आने वाला है, ये वीडियो एक ऐसा काम करेगा कि किसी भी तरह की आपके खेत में बीमारी की समस्या क्यों ना हो, कीट कैसा भी क्यों ना हो, किसी भी तरह की माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी क्यों ना हो, ऐसी जगह हमने कोई छोड़ी नहीं इस वीडियो में जो तत्व इस घोल में ना हो। बस फर्क इतना है कि ये इस वीडियो के चार पार्ट बनेंगे और वो चारों पार्ट बड़े बनेंगे। वो एक हमारी मजबूरी है और वो मजबूरी भी ना समझे, क्योंकि अगर जैविक खेती आपको करना है, उसमें कामयाबी हासिल करनी है, तो उन चीज़ों की गहराई तक जाने का प्रयास साथियों हमें करना पड़ेगा। आज तक हर चीज़ जो हमारे साथ में थी उसकी पहचान ना करने का काम हमने किया।
उस वनस्पति के बारे में हमें नहीं पता था और वो वनस्पति हमारे पास में थी। उस वनस्पति में <coughs> क्या क्या न्यूट्रिएंट वैल्यू है, उस वनस्पति में किन किन रोगों से लड़ने की अक्षमता है, उसकी हमें जानकारी नहीं थी। वो जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से देने का किसान साथियों काम करेंगे। और इस जानकारी से भले ही आप एक एक चीज को नोट करें, मैं वीडियो को बिल्कुल आराम से बनाऊंगा, कोई भी इसमें जल्दबाजी मैं नहीं करूंगा। और दूसरा, इस वीडियो के लिए मैं दूसरी बात और भी आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो किसान साथी जैविक खेती करते हैं या रासायनिक खेती करते हैं और वो परेशान हो चुके हैं तरह तरह की दवाइयाँ डाल के, उन लोगों के बीच में हाथ जोड़ के आपसे विनती है, ये वीडियो जरूर शेयर करें। और उन लोगों को जो आपके रिश्तेदार हैं, किसान साथी हैं, उनको कामयाबी नहीं मिल रही है, किसी कारणवश उनको यानी दिक्कत आ रही है, तो उसके बारे में बताने का प्रयास करें। और फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता हो तो वो आप मेरे से डायरेक्टली पूछें। अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस वीडियो, इस घोल को बनाने के लिए तरल वेस्ट डीकम्पोजर का होना हमें अति आवश्यक है। वो घोल 100 लीटर में हो या 200 लीटर में हो, 100 लीटर में बनाना चाहो तो 100 लीटर में बना सकते हो और 200 लीटर में बनाना चाहो तो 200 लीटर में आप उसको बना सकते हो। सबसे पहले आपको 3 और 4 प्रकार के पत्थर लेने हैं। सबसे पहले 3 और 4 प्रकार के पत्थर लेने हैं और उसके साथ में संगमरमर के टुकड़े भी अवश्य आपको लेने हैं। यानी 5 प्रकार के पत्थर हो गए। ये आपको 10 किलो मटेरियल लेना है, ओनली 10 किलो। और चाहे आप 200 लीटर में बनाते हो चाहे 100 लीटर में बनाते हो, उस 10 किलो मटेरियल को आपको उस 200 लीटर में या 100 लीटर में डाल देना है। दूसरा जो है दालें, दालें आपको लेनी है छिलके सहित। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। दालें जो आपको लेनी है छिलके सहित लेनी है, इस बात का सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, क्योंकि छिलके में सभी प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। और दालों के अंदर जो दालें आप इसके अंदर डालेंगे उसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश, मैग्नीशियम इत्यादि की मात्रा प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ये माननीय डॉक्टर श्रीमान कृष्ण कुमार चंद्रा जी ने जो माइक्रोन्यूट्रिएंट का वीडियो बनाया था उसमें बिल्कुल तय किया है। उपरोक्त जो पत्थर का जो मैंने बताया है, पत्थर के घोल के अंदर काफ़ी मात्रा में मिनरल पाए जाते हैं, काफ़ी मात्रा में कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है, काफ़ी मात्रा में फास्फोरस, पोटाश की मात्रा पाई जाती है, ये आप भली भांति जानते हैं। तीसरा पॉइंट, हर प्रकार की तिलहनें, उसके अंदर तिल भी आप ले सकते हैं, अलसी भी आप ले सकते हैं, मूंगफली भी आप ले सकते हैं, कस्टर भी आप ले सकते हैं। जो तिलहनी दाने आपको मिलें वो दाने आप आसानी से जो आपके पास मिल जाएं, दो किलो लेना है, सभी का दो किलो, सभी का दो किलो आपको लेना है और उसका बारीक पाउडर करवाना है। इसी प्रकार दालों का जो है उसका भी बारीक पाउडर आपको करवाना है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। उसका भी, दालों का भी बारीक पाउडर करवाना है और तिलहनी जो भी तीन चीज आप लेते हो जो आपको आसानी से मिल जाए उसका भी बारीक पाउडर आपको करवाना है। नंबर पांच, खलियां। खलियों के अंदर जो खली आपको लेनी है, सबसे पहले सरसों की खली। सरसों की खली के अंदर काफी मात्रा में सल्फर होता है। सरसों की खली में काफी मात्रा में सल्फर होता है, नाइट्रोजन होता है, पोटास होता है, कैल्शियम होता है इत्यादि पाया जाता है। साउथ इंडिया में जहां तक मेरा मानना है सरसों नहीं होती, तो वो किसान साथी मूंगफली की खली ले सकते हैं। मूंगफली की खली के अंदर काफी मात्रा में एनपीके होता है, नाइट्रोजन, पोटास, कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है, तो वो साथी मूंगफली की खली ले सकते हैं। अगला है नीम की खली। नीम की खली जो है वो काफी वायरस को कंट्रोल करती है, <coughs> काफी इल्लियों को कंट्रोल करती है, काफी तरह के रोगों से हमारा छुटकारा दिलाती है, तो नीम की खली भी आप ऐड कर सकते हैं। अगला है महुआ की खली। महुआ की खली खली जो है उसके अंदर काफी मात्रा में एनपीके होता है और फफूंदनाशक भी काम, फफूंदनाशक में भी काम करता है। इन सभी की तस्वीरें, ये जब वीडियो के सभी पार्ट खत्म हो जाएंगे तो इन सभी की तस्वीरें वीडियो के लास्ट में विद तस्वीर विद नेम मैं डालने का काम करूंगा और ये कितना कितना ग्राम आपको डालना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये खलियों की जो हम बात कर रहे हैं, ये दो केजी डालना है। कोई भी खली आप लें, जो भी आपको खली मिले, टोटल दो केजी खली आपको डालना है, 200 लीटर या 100 लीटर में टोटल दो केजी जो भी आपको आसानी से मिलती है, ओनली दो केजी। अगली है करेंजा की खली। करेंजा के बारे में काफी किसान साथी जानते होंगे। करेंजा का, करेंजा की खली जो है वो बहुत लोग यूज करते हैं। करेंजा की खली का सबसे बड़ा महत्व क्या होता है, करेंजा की खली नीमाटोड को जड़ से खत्म करने का काम करती है।
कोई साथी नहीं जानता इस बात को। यानी करेंजा की खली जो होती है, नीमाटोड कैसी भी क्यों ना हो, उसको जड़ से खत्म करने का काम करती है। और करेंजा की खली अगर खेत में पड़ी है तो नीमाटोड आएगा भी नहीं, इस बात को तय मान के चलना। करेंजा की खली जो होती है उसमें न्यूट्रन तो होता ही होता है, उसके साथ साथ में वो नीमाटोड को खत्म करती है और नीमाटोड को आने भी नहीं देती है। इस बात का भी आप विशेष रूप से ध्यान रखें। अगली है तिल की खली। तिल की खली के अंदर काफी मात्रा में आयरन होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, जिंक पाया जाता है। और तिल की खली के अंदर प्रोटीन और अमीनो एसिड भी पाया जाता है। तो जो भी खलियां आप लें, इनको बारीक पाउडर में आपको पीस लेना है। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, इनका बारीक पाउडर आपको ले लेना है। अगला है तुलसी की पत्तियां और बीज वन के जी। तुलसी की पत्तियां भी लें और उसका बीज भी लें, और वो लेना है वन के जी। इसमें कौन सी भी तुलसी आप ले सकते हैं, काली मिल जाए तो काली ले लीजिए, या दूसरी तुलसी मिल जाए तो वो ले लीजिए। अगर हरी तुलसी मिल जाए तो बहुत अच्छा है, उसको बारीक करके और एक के जी उसका टोटल चटनी बना के और वो उस घोल में आपको ऐड करना है। ये क्या करती है, रोगों से लड़ने की अक्षमता पौधे को देती है, और दूसरा ग्रोथ प्रमोटर का काम भी ये खली करती है। तुलसी जो होता है, जिसको हम पूजन में भी यूज करते हैं, तो तुलसी की खली जो है ग्रोथ प्रमोटर में भी काम आती है और रोगों से लड़ने की अक्षमता भी देती है। अरबी की पत्तियां, अरबी अरबी सभी जानते होंगे, अरबी जिसकी हम सब्जी खाते हैं, अरबी की पत्तियां आपको दो केजी लेना है, दो केजी, ओनली दो केजी अरबी की पत्तियां आपको लेनी है। सौ लीटर में बनाओ या दो सौ लीटर में बनाओ। ये जो है ये इल्लियों में कारगर है, इल्लियां कैसी भी हो उसमें कारगर है। दूसरा माइंड, दूसरा माइट, माइट की जो समस्या हो, जिसको फाइटर माइट भी बोलते हैं, जिस पर पता नहीं किसान कितनी मात्रा में रासायनिक का उपयोग करते हैं और फिर भी वो फाइटर माइट नहीं जाता है खेत से। और ये अगर आप इसका तुलसी, इसका सॉरी अरबी की पत्तियों का कीटनाशक अगर इस घोल में आप डालेंगे तो वो आपके खेत में नजर नहीं आएगा। ये मेरा वादा है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। अब मैं लास्ट पॉइंट, पॉइंट तो काफ़ी है, टोटल इस वीडियो के अंदर तीस पॉइंट पर बात होगी, तीस चीज़ें इसमें ऐड की गई है इस घोल के अंदर। ये घोल इतना पावरफुल, इतना ताकतवर, जिसके अंदर सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, सभी कीटनाशक से संबंधित सब कुछ समावेश है, सब कुछ समावेश।
हमने इसका प्रैक्टिकली उपयोग करवाया। ए भगवान, यानी बिलीव नहीं कर पाओगे आप। यानी जब इसको प्लांट पर आप डालोगे तो दूसरा अगर देखेगा तो आप ये मानोगे, और फिर enhaancer इसके साथ में होगा और WasteDecomposer इसके साथ में होगा, फिर तो बल्ले बल्ले, यानी पता नहीं कितना ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। आप कभी, आपने कभी अपनी जिंदगी में ऐसी फसल देखी भी नहीं होगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। अगला जो है पार्थेनियम। पार्थेनियम जिसको गाजर घास भी बोलते हैं और जिसको चादर चांदनी भी बोलते हैं, जिसको गाजर घास बोलते हैं और जिसको चादर चांदनी भी बोलते हैं, ये बहुत अल्कोलाई, अल्कोलाइड होता है, बहुत जहरीला होता है ये, ये बहुत जहरीला होता है और काफ़ी रोगों में, काफ़ी रोगों में इलिया है, वायरस में इत्यादि है, उनमें लड़ने की अक्षमता ये पौधे को देता है। इसके साथ साथ इसमें नाइट्रोजन भी होता है। तो आज हम इसी आठ पॉइंट तक ही बात करेंगे। अगले पार्ट में हम नौ से सोलह या सत्रह पॉइंट तक हम बात करेंगे। तो आज कुछ आपको समझ में आएगा, फिर भी अगर वीडियो के अंदर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई है तो वो आप पूछ सकते हैं, या मेरी तरफ से कोई बताने में अगर आपको समझ में नहीं आया तो व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ सकते हैं। मैंने बताने में मेरी तरफ से शायद कोई प्रयास, कोई गलती नहीं की है, मैंने धीरे धीरे एक चीज़ आपको समझाने का प्रयास किया, टाइम है उससे लगा है। और अगला पार्ट हम कल डालेंगे और ये बहुत पावरफुल गोल आप लोगों के बीच में बनने वाला है। इस गोल के ऊपर हमने काफ़ी महीने से हमारा काम चल रहा था, हमारे एक साथी इसमें मेरा सहयोग दिया, उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और आने वाले समय में एक वीडियो के माध्यम से हम उस साथी से आपकी मुलाकात भी करवाएंगे। और जिन साथियों को WhatsApp group में मेरे साथ ऐड होना है, व्हाट्सएप पर मेरे साथ बातचीत करना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेरे WhatsApp group दो हैं और telegram group one है, उनके मैं लिंक ऑलरेडी डाल दूंगा, उससे आप उनको क्लिक करके मेरे से आप ऐड हो सकते हैं। और जो भी जैविक खेती से संबंधित आपकी जो भी समस्याएं हैं वो आप पूछ सकते हैं। और जिन भी किसान साथियों को तरल वेस्ट डीकम्पोजर, enhaancer, pachak Amrit, Netra Amrit, fish Amrit इत्यादि की अगर आपको आवश्यकता हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर फ़ोन करके या कॉल करके या मैसेज करके आप मंगा सकते हैं। तो मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करूंगा। आप जहां भी रहें खुश रहें। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।